हेलो फ्रेंड, मैं हूँ पिंकी, आपका स्वागत है पिंकी अचीवर ऑल में। तो फ्रेंड्स, आज जो मिठाई की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही आसान और क्विक रेसिपी है। और देखने में तो ये महंगी लगती है, लेकिन ये बहुत ही कम पैसों में बन जाता है। न गैस जलानी है, न मावे की ज़रूरत है, न चाशनी की। और ये देखने में बहुत ही खूबसूरत है और खाने में बहुत ज़्यादा ही टेस्टी। ये सॉफ्ट सी मिठाई बनके तैयार होती है, एकदम माउथ वाटरिंग। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि मेरे आने वाले रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो इस यूनिक सी मिठाई को बनाने के लिए मैं यहाँ पे मैरीगोल्ड बिस्किट ली हूँ और इसका पैकेट हम ओपन कर लेंगे और इसका बिस्किट जो है हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे दो रोल है बिस्किट का, तो दोनों रोल हम यहाँ यूज करने वाले हैं। तो इस बिस्किट को हम एक बाउल में डाल लिए हैं। अब इसका हम छोटे-छोटे टुकड़ा कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये मिठाई जो है बहुत ही अच्छा बनके तैयार होने वाला है। ये एकदम माउथ वाटरिंग सॉफ्ट सी मिठाई बनने वाली है। तो आप इसे किसी भी त्यौहार में इजली बना सकते हैं। तो अब इसको हम एक जार में डाल लेंगे और इसका हम पाउडर तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये पाउडर बनके तैयार हो गया है। इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे दो टेबल स्पून घी। यहाँ पर हम देसी घी लिए हैं, आपके पास जो घी अवेलेबल है वो यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से हम इसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि डो जो है सॉफ्ट सी बनके तैयार हो जाएगा। तो इस तरह से हाथों से हम इसको अच्छे से मिलाएंगे। जैसे मठरी और नमकीन के लिए हम आटा को मसल मसल के हाथों से मिलाते हैं, उस तरह से इसका टेक्सचर होना चाहिए। तो अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच शुगर पाउडर और इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच फ्रेश मलाई, जो दूध घर में आती है ना उसके ऊपर की मलाई है। तो अब हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे इस तरह से। तो इसमें हम थोड़ा सा दूध डालेंगे। यहाँ पर हम दो चम्मच के करीब दूध लिए हैं। तो इसमें डालकर और इसको मिलाएंगे अच्छे से, डो बनाकर इसका तैयार करेंगे सॉफ्ट सी। तो फ्रेंड्स, ये जो sweet है बहुत ही अच्छा बनके तैयार होने वाला है। आप इसे इजली किसी भी त्यौहार में बना सकते हैं। इसमें मेहनत भी कम है और बहुत ही कम समय में बन के तैयार हो जाता है।
अगर आपका डो जो है अच्छा से नहीं बन रहा है, सूखा लग रहा है, तो इसमें थोड़ा सा आप दूध और घी डाल सकते हैं या मलाई ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरा डो जो है बहुत ही अच्छा बनके तैयार हो गया है, बहुत ही सॉफ्ट सी। तो अब हम इसका तीन इक्वल पार्ट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका हम तीन पार्ट कर लिए हैं। तो अब इसमें से हम डो का एक पार्ट लेंगे और एक बाउल में डाल लेंगे और दो पार्ट जो है इसको हम साइड में रख देंगे। तो इसमें हम ऐड करेंगे अब one tablespoon cocoa powder. तो कोको पाउडर आपको इजीली किसी भी मार्केट में मिल जाएगा। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे चॉकलेट सिरप। तो यहाँ पर हम एक चम्मच चॉकलेट सिरप लिए हैं। अगर आपके पास चॉकलेट सिरप नहीं है तो आप कोको पाउडर ही दो चम्मच डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिए हैं पिस्ता, काजू, बादाम और किशमिश। तो इन सबको हम चॉप कर लिए हैं। अब इन सबको इसमें डाल देंगे। तो अब इसके बाद हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये जो हमारा डो जो है ये बिल्कुल चॉकलेटी बनके तैयार हो गया है। तो अब हम चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो यहाँ पर हम एक फॉइल पेपर लिए हैं और इसके ऊपर हम घी से ग्रीस कर देंगे अच्छे से। और जो हम चॉकलेट वाला डो तैयार करके रखे थे इसको हम लेंगे और इसका हम ऐसे हाथों से प्रेस करते हुए इसका लंबा शेप दे देंगे और इसको ऊपर से दबाते हुए इसको हम स्क्वायर शेप बना लेंगे। आप चाहे तो इसका राउंड शेप भी दे सकते हैं, लेकिन हम इसका स्क्वायर शेप बनाए हैं और इसको इस तरह से लंबा कर दिए हैं और ऊपर से प्रेस करके इसका स्क्वायर शेप दे दिए हैं। और फॉयल पेपर में अच्छे से पैक करके इसको हम फ्रिज में रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और यहाँ पर हम डो का जो दो लोई लिए थे उसको हम अच्छे से मिला लेंगे और इसका एक लोई बना लेंगे। और यहाँ पर हम फॉयल पेपर के ऊपर घी से ग्रीस कर देंगे और बेलन को भी हम घी से ग्रीस कर दिए हैं। तो अब इस डो को हम इस तरह से बेलते हुए स्क्वायर शेप देंगे। तो स्क्वायर शेप देने के लिए हमें बीच-बीच में इस तरह से किनारे को ठीक करते जाना है ताकि इसका प्रॉपर शेप आ जाएगा। और इसका जो किनारा है मोटा हो जाएगा तो उसको इस तरह से प्रेस करते हुए इसका हम स्क्वायर शेप दे देंगे। तो आप देख सकते हैं इसका जो शेप है बिल्कुल प्रॉपर स्क्वायर शेप में आ गया है। इसको नहीं ज़्यादा मोटा रखना है, नहीं ज़्यादा पतला रखना है।
और यहाँ पर जो रोल हम फ्रिज में रखे थे उसको हम ओपन करके इसके ऊपर रख देंगे। और फॉयल पेपर से इस तरह से अच्छे से अंदर वाले डो को हम कोट कर देंगे, यानी कि इसको अच्छे से कवर कर देंगे ताकि अंदर का डो कहीं से भी दिखे नहीं। तो इस तरह से हम इसको प्रेस करते हुए इसको फोल्ड कर लेंगे। और आपको हम अभी ओपन करके इसको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं इसको, ये कितना अच्छे से आ, मतलब ये कोट हो गया है, कहीं से भी अंदर का डो जो है नहीं दिख रहा है। तो ये लीजिए, ये रोल जो है बिल्कुल परफेक्ट बनके तैयार हो गया है। और इसके ऊपर हम थोड़ी सी पिस्ता जो है डाल देंगे। इसे हम बारीक काट लिए थे। आप चाहे तो यहाँ पर चांदी के वर्क भी लगा सकते हैं या आप इसके ऊपर नारियल के बुरादे भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर चार से पाँच पिस्ता ली हूँ और इसको बारीक काट के इसके ऊपर से डाल दी हूँ। इससे ये देखने में बहुत अच्छा लगता है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। और फॉयल पेपर के ऊपर से इसको इस तरह से प्रेस करना है ताकि पिस्ता जो है अच्छे से इसमें सेट हो जाए। तो इस तरह से प्रेस करते हुए इसको फोल्ड कर लेना है ताकि इसमें एयर पास ना हो, अच्छे से इसको फोल्ड कर देना है और इसे दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो दो से तीन घंटे हो गया है तो अब इसको हम ओपन करके आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये कितने अच्छे से सेट हो गया है, बहुत ही अच्छे से सेट हुआ है, बिल्कुल परफेक्ट ये रोल जो है बनके तैयार हुआ है। तो चलिए अब हम इसको कट कर लेते हैं और इसके साइड वाला जो पार्ट है उसको हम काट के निकाल लेंगे ताकि मिठाई का शेप जो है अच्छा आएगा। तो इस तरह से हम इसको कट करेंगे और जो चाकू को आप इस तरह से प्रेस करते हुए काटना है, नहीं तो मिठाई का जो शेप है वो ख़राब हो जाएगा। तो ये फ्रिज में रखने के बाद थोड़ा सा ये हार्ड हो गया है तो इसको प्रेस करके ही काटना है। और ये मिठाई बहुत ही अच्छा बनके तैयार हुआ है और देखने में भी ये बहुत अच्छा लग रहा है और इसका टेक्सचर तो लाजवाब है, आप देख ही सकते हैं। तो अब इसको हम एक प्लेट में रख लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम पैसे में ये मिठाई बनके तैयार हो जाता है और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और देखने में बिल्कुल मार्केट की तरह लगता है। कोई कह ही नहीं सकता है कि ये बिस्किट से बना हुआ sweet है।
और सबसे बड़ी बात तो ये है, नहीं आपको गैस जलानी है, नहीं चाशनी की ज़रूरत है, नहीं मावे की। बहुत ही कम समय में और बिल्कुल सिंपल तरीके से आप इस मिठाई को बना के तैयार कर सकते हैं। इसका टेक्सचर देखिए, गजब की टेक्सचर है, एकदम माउथ वाटरिंग सॉफ्ट सी मिठाई बन के तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसे बनाइए, इंजॉय कीजिए और कमेंट में बताइए आपको कैसा लगा मेरा रेसिपी। अगर आपको अच्छा लगा हो ये रेसिपी तो आप मेरे वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं आपके लिए इसी तरह से नई नई रेसिपी लाती रहूँगी। तो अब मिलते हैं नए वीडियो में नए रेसिपी के साथ। बाय।